किसी ने क्या खूब कहा है कि कोई कुछ भी कहे हमें हमेशा अंतरात्मा की ही आवाज सुननी चाहिए क्योंकि अंतरात्मा की आवाज हमें हमेशा सच्चाई की ओर ले जाती है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम प्रेम्रिकास पांटे है आज अपने चलर पर एक नई बहतरीन मोटिवेशनल स्टोरी लेकर के आया हूँ जिसके जरिये हम जानेंगे कि हमारी अंतरात्मा सब कुछ देख रही है तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर हर बालक को अटने जीवन के 25 वर्स गुर्कुल में बिताना पड़ता था उस समय एक प्रचंड पंडित राधे गुप्त हुआ करते थे जिनका गुर्कुल बहुत प्रसिद्ध था जहां दूर-दूर के राजिके सिस सिच्छा प्राप्त करने आया करते थे बात उन दिनों की है जब राधे गुप्त की उम्र ढ़लने लगी थी और उसकी पत्नी का देहां हो चुका था घर में वीवाह योग एक कन्या थी राधे गुप्त को हर शमय उसकी चिंता सताती रहती थी वह उसका वीवाह एक योगी वक्ति से करना चाहते थे जिसके पास संपत्ती भले ना हो वह कर्मट हो जो किनी भी परिस्तिती में उसकी बेटी को खुश रखे और उचित समय पर उचित नेड़े ले सको एक दिन उनके मस्तिस्त में एक खयाल आया और उन्होंने उस परेशानी का हल सोचा कि क्यों न वो अपने खुद के सिस्यों में से ही योगी वर की तलास करे उनसे बेहतर उनकी बेटी के लिए और क्या हो सकता है इस कारे के लिए उन्होंने बुद्धिमान की परिच्छा लेने का नड़े लिया और सभी सिस्यों को एकत्र किया रादे गुप्त ने सभी से कहा कि वो एक परिच्छा आयोजित करना चाहते हैं जिसमें सभी की बुद्धिमानी का परच्चे होगा उन्होंने सभी से कहा कि उन्हें अपनी पुत्री के वीवाह की चिंता है जिसके लिए उनके पास परियाब धन नहीं है इसी लिए वे चाहते हैं कि उनके सिस्य वीवाह में लगने वाली सभी समागरी कैसे भी करके एकत्र करें भले उसके लिए उन्हें चाहरी का रास्ता चुनना पड़े लेकिन उन्हें चोरी करता कोई भी देख न सकी इसी एक शर्ट का पालन सभी को करना है अगले दिन से सभी सिस्से कारे में जुट गए रोजाना कोई न कोई कोई तरह की बस्तुएं चुरा कर लाता और राधा गुप्त को दे देता राधा गुप्त उन्हें एक विशेश स्थान पर रख देते क्योंकि परिच्छा के बाद यहां सभी बस्तुएं उनके मालिक को वापस करना जरूरी था क्योंकि वे अपने सिस्षों को शही ज्यान देना चाहते थे सभी सिस्से अपने अपने दिमाग से कारे कर रहे थे लेकिन इनमें से एक चुप चाब गुर्गुल में बैठा हुआ था जिसका नाम था रामाश्वामी वह राधा गुप्त का सबसे करीबी और बोनहार जात था उस ऐसा बैठे देख राधा गुप्त ने इसका कारण पुछा तब रामाश्वामी ने बताया कि आपने परिच्छा की सर्थ की रूप में कहा था कि चोरी करते वक्त इसे कोई न देखे इस प्रकार अगर हम अकेले में भी चोरी करते हैं तब भी हमारी अंतरात्मा उसे देख रही है हम खुद से उसे नहीं छुपा सकते हैं इसका अर्थिया है कि चोरी करना ब्यर्थ है उसकी यह बासुन राधा गुप्त के चेहरे पर खुसी छाग ड़ते हैं वह उसी वक्त स आप सबने जो चोरी की क्या उसे किसी ने देखा तभी सभी कहते हैं नहीं तब राधा गुप्त कहते हैं कि क्या आप अपने अंतर मन से भी इस चोरी को छुपा सके सभी को बात समझ आ जाती है और सब का सिर्फ नीचे जोग जाता है शिवय राधा गुप्त रामा स्वामी को बुद्धिमानी के परिच्छा में अवल पाते हैं और शभी के सामने कहते हैं कि यह परिच्छा मेरी पुत्री के लिए उचित वर्तलासनी के लिए रखी गई थी, इस प्रकार मैं रामा स्वामी का वीवाह अपनी पुत्री के साथ तै करता हूं, सभी खुसी से जूम उरते हैं, साथ ही चुराई हुई हर एक बस्त को उसके मालिक को शौप विनमर्ता से स सही राह दिखाता है, इसलिए मनुष्य को किसी भी कारे के सही गलत के लिए अपने मन को टटोलना सबसे जरूरी है, आज मनुष्य ने अंतरात्मा की आवाज सुनना बंद कर दिया है, इसलिए ही वो गलत रास्ते पर जा रहा है, हमारी अंतरात्मा कभी हमें गलत राह नही जरूरी है कि मन की आवाज हमें वो करने की सला देती है जिसे दिमाग कभी सुविकार नहीं करता है जो कि दिमाग सद्यो स्वहित में कारे करता है और मन हमें सही और गलत का परचे करवाता है यही सही गलत का परचे ही हमें सद्यो गुराई से दूर रखता है किसी भी कारे के पहले हमें मन की आवाज जरूर सुनना चाहिए दोस्तों मन की आवाज सुनिये और सही कारे करते रहिए और प्रद दिन सुबह साड़े पांच बजे एक नई कहानी एक नई उमंग से करे दिन की सुरुआत तब तक के लिए छोटों से मिले प्यार और बड़ों से मिले आसिरबाद और भगवान के ताहरे के साथ यही कहूंगा कि काम तो सभी करते हैं पर काम करो कुछ ऐसा की उदाहर बन जाए इस्टोरी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपने इस